हमारे विभिन ज्यान बर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले नमस्कार जोतिस ज्यान में दर्शु को आईए आप सुभी का हम स्वागत करते हैं आज हम दर्शु को आपको बताएंगे कि कुछ ऐसी चीजें हैं कुछ ऐसी बाते हैं जो अपके घर के वास्तु पर बहुत नकारात्मक असर छोड़ती हैं हम कई बार कुछ चीजों को पर विसेज ध्यान नहीं दे पाते हैं लेकिन हमें उन चीजों से बहुत बड़ा नुकसान होता रहता आप देखें चाहे हम जोतिस सास्तिर की बात करें चाहे हम सामदरिक सास्तिर की बात करें या हम किसी भी सब्जेक्ट की बात करें हर सब्जेक्ट की अपनी एक विसेस्ता होती है उसी में से एक सब्जेक्ट है आपका वास्तू वास्तू बनाते वक्त या वास्तू को करते वक्त कई बार कुछ खामिया भी रह जाती है अब देखो पूर्ट तो केवल इश्वर ही है हम भवन खरीदते हैं या भवन हम बनाते हैं तो हम हर तरह से वास्तू का ख्याल रखते हैं लेकिन बहुत ऐसे संसार में लोग हैं जो वास्तू को मानते ही नहीं है अपना अपना मानना है अपनी अपनी सोच है सब सबतंत्र धाराओं में जीते हैं किसी पर किसी की कोई ऐसी बहुत बड़ी बंदिश नहीं है लेकिन मेरे दर्शको अगर जीवन को हम और सुरम्मे बनाना चाहते हैं और सुन्दर मीठा बनाना चाहते हैं तो कहीं न कहीं हमारे जीवन में वास्तू का एक बहुत बड़ा effect हमारे जीवन में आता ही आता है लेकिन आज हम आज हम आपके घर की structure की बात नहीं कर रहे हैं आज हम वास्तू की बनावट की बात नहीं कर रहे हैं आज हम बात करेंगे आपके घर में रखे हुए सामान की कई बार हमारे सामान रखने में विवस्ता बिगड़ जाती है और आपको पता नहीं लगता आप नाना भाती के उपाई करते रहते हैं आप हम लोगों के पास भी अपनी कुंडलियां लेकर के आते हैं हातों की रेखाई दिखाते हैं लेकिन कई बार बात नहीं बनती है क्यों? क्योंकि कारण कुछ और होता कई बार हम दवाई खाते हैं लेकिन हम ठीक नहीं हो बाते हैं जिस चीज़ की दवाई खाते हैं हो सकता है वो हमको रोग ही ना हो कारण कुछ और हो तो आईए दर्शुको अब हम आपको बताते हैं कि घर में कुछ ऐसी चीजे हैं जिनका बहुत विश्यस तरीके से आपको ध्यान रखना है नमबर एक हर घर में एक ब्रह्मिस्थान होता है चाहे आपका घर कितना भी बड़ा है चाहे आप फ्लॉर फ्लैट कहीं पर भी आप रहते हैं लेकिन हर घर के अंदर एक मद्यस्थान होता है आप छोटी जमीन पर रहते हैं आप बड़े भुवाग पर रहते हैं लेकिन मद्य भवन में रहते हैं, उस भवन का ठीक सेंटर मध्य स्थान, वहां कदापी कोई भारी चीज ना रखिए वास्तू के परकरण में कई बार क्या होता है, कि उस स्थान पर जीना बन जाता है, स्टेर बन जाती है, जिसका तरह सारा वजन उपर कई बार तनाओ की स्थिती बड़ी बन जाती है तो इसलिए अगर वहाँ पर वैसे तो हमने बहुत बार बताया है कि उस इस्थान पर कोई स्टेर ना हो उस इस्थान पर कोई हम पीलर ना बनाए लेकिन यह सब कुछ भी ना हो वहाँ हम कम से कम कोई वजनदार चीज ना रखें आपके घर का ब्रहम इस्थान बिलको शुद और पवित्र रहना चाहिए या आप बिलको इस चीज को नियम बना के रखें कि आप जहां रहते हैं जहां भी आपके घर का मद्धे इस्थान बनता है उसको हम ब्रहम इस्थान कहते हैं तो वहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा वजन वाली चीज नहीं होनी चाहिए दूसरी बार वजन से क्या मतलब है अब आप यह भी सोचेंगे भई घर में कुन सा मशीनरी रखते हैं कुन सा बहुत बड़ी हम चीजे रखते हैं लेकिन कई बार इत्ताफ़ागन ब्रहम इस्थान में आप फ्रीज रख दें भारी होता है ब्रहम इस्थान में आप वाशिंग मुशीन रख दें तो वो आपके लिए शुब नहीं है यानि कि आपके घर में जो भी चीजे हैं उन में जो कुछ चीजे जो भारी होती है कुछ चीजे हलकी होती है तो कदापी भारी चीज़ें जो आपके घर की हैं वो आपको ब्रहमिस्थान में नहीं रखनी है केलियर आप दूसरी बात करते हैं हम सब के घर में रशोई होती है सबी के घर में जो रशोई का प्लेटफार्म बनाते हैं कोई काले पत्थर का बनाते हैं लेकिन आप कुछ लोग ये भी कह रहे होंगे कि जो लोग रहते ही एक कमरे में तो वहां रसोई नहीं होती कई बार इस प्रकार की वश्ता नहीं होती है तो वहां वो मद्धे स्टान का ध्यान रखें लेकिन हम बात करते हैं कि जहां जिनके घर में किचन बना है और किचन में यदि आपके घर में ब्लैक पत्थर है, सफेद पत्थर है, कैसा भी आपने लगा है, वो तिड़का हुआ नहीं होना चाहिए, कई बार आपकी किचन का जो प्लेटफार्म होता है, पत्थर होता है, वो बिलकुल बीच में से तूटा हुआ होता है, तिड़का हुआ होता है, छोटे-छोटे पीसी को जोड़कर के बनाया गया, वो चीज़ अलग है, लेकिन तूटा हुआ, अगर आपकी रसोई घर का कोई भी पत्थर तिड़का हुआ है, और तूटा हुआ है, तो वहाँ पर भी आपकी धन संबदा के लिए ये एक अच्छा सूचना नहीं है इससे भी आपको loss होता रहेगा याद रहा आपको मैं बड़े ही simple, simple, ऐसे point बता रहा हूँ जिनको वास्तु आपको नहीं भी आती है लेकि ये subject, ये point आपको समझ मा जाएंगे और ये हमेशा के लिए होते हैं अब आगे हम एक point पर और बढ़ते हैं सभी घर में सफाई करने के लिए जाड़ू होती है होती है, तो मेरे दर्शों को कभी भी जाड़ू को खड़ा नहीं रखना चाहिए जो आपके घर की जाड़ू है जिस जाड़ू से आप अपने घर की बहरी करते हैं साफ सफाई करते हैं आपके घर में मेड है मेड को भी हिदायत दे कि इसको खड़ा न रखें और इसके साथ साथ एक चीज़ का और ध्यान रखें कभी भी आपके घर की जो जाड़ू है उसके उपर कोई वजनदार चीज नहीं रखना कोई भी बजनदार चीज रखेंगे तो आप देख लेना कहीं नगहीं बरकत में कमी रहेगी कहीं नगहीं सारे रिक कष्ट आपको रहेगा तो घर की जो बहरी होती है जाड़ू होती है वो किसी भी बजनदार चीज के नीचे दबा करके नहीं रखना चाहिए घर की जाड़ू के ओपर कभी भी जोता चपल नहीं रखना चाहिए यह सब बाते आप ध्यान रखें घर की जो बहरी होती है अगर अपनी पे आ जाए तो राज महल के खजाने को भी साफ कर देती है उसको भी बहर देती है तो इसलिए मेरे मित्रो घर की जाड़ू को एक इस्थान उप्युक्त दें और उसको ऐसे इस्थान पर रखें जिसके ओपर कोई वजन ना है, जिसके ओपर जूता चपल ना है और उसको खड़े रूप में ना रखें। एक इस दिन है, उसके बाद से अभी तक तो कभी घूमने जाता है तो उसको उचली होता है। चाहें वो ब्रास का हो, या वो कोपर का हो, किसी बीशी का हो, तूटा हुआ पात्र भी घर में नहीं होना चाहिए। कोई मजबूरी है, कोई कारण है, कहीं पैसे की दिक्कत किलत है, वह हम समझ सकते हैं, देखो महाँ तो फिर दिक्कत है ही, महाँ तो हम दिक्कते जेली रहें। लेकिन अगर आपके घर में आप चेंज कर सकते हैं, उस पात्र को, तो आपको वो पात्र अवश्चे चेंज कर देना चाहिए। एक चीज़ और बता देते हैं बहुत घर में बेस्मेंट बने हुए है ना नीचे तल खाना बना लेते हैं बेस्मेंट बना लेते हैं तो जिस घर में खास तोर से आप रहते हैं बेस्मेंट नहीं होना चाहिए काई देमें हाँ कोई आपका उद्योग है कोई व्यापार है आपने शोरूम बनाना है, कोई आपने मेडिकल हौस्पिटल बनाना है, कोई भी ऐसी चीज बनानी है, यानिक permit किसी व्यापार के तहत यह आप basement बनाते है, तो वो माना जाता है, लेकिन अगर आप घर के रहने वाली इस्तिति में, जिसमें हम रहते हैं, तो basement अकसर घर में ठीक नहीं होता है जो उसमें अक्सर अंधेरा होता है और एक नीचे यानि के कुवा की तरह एक जमिल खाली हो जाती है उसके उपर हमारा रहन सेन होता है तो ये सही नहीं होता है कहीं न कहीं विकास में कमी आती है लेकिन मेरे मित्रो कई बार ऐसा भी होता है कि बहुत ना बनाएं और यदि किसी वज़ा से बनाना पड़ता है तो नौर्थ इस्ट के कोर्णर में आप बेस्मेंट बनाएं अब वो लोग भी सुन लें जिन्होंने बेस्मेंट बना लिया है अब बहुत लोग कहेंगे हमारे यहां तो बेस्मेंट है हम सरमाजी क्या करें तो ऐसी स्थिति के लिए मैं आपको राई देता हूं कि एक तो बेस्मेंट में रोशनी की विवस्ता रखें बेस्मेंट के अंदर बलवादी उसमें जलता रहना चाहिए और हर ब्रस्पतिवार भगवान विश्नु का इस्मरण करते हुए बेस्मेंट के अंदर आप देसी घी का द रखते हैं ना तो वहां क्या करें रोशनी की भरपूर विवस्ता आपके बेस्मेंट में होनी चाहिए कोई ने कोई चोटा सा बल्ब जाहें जीरो बाट का ही सही लेकिन अक्सर उसमें जलता रहना चाहिए उसमें आप दीप धूप जरूर करते रहें इस से उस बेस्मेंट का जो नकारातमक प्रभाव है वो आपके उपर नहीं आएगा घर के अंदर किसी मृत पक्षी के पंक नहीं रखने चाहिए आपने सुना होगा सही होता एक सही के काटे लंबे-लंबे होते हैं तकवई जैसे तो सही के काटे भी नौकिले होते हैं वो भी किसी सजावट के रूप में या किसी रूप में घर में नहीं रखने चाहिए तो ये सब चीजे हैं खास सोर से इन पाइंटों का मैंने बड़े साधरन से पाइंट बताए हैं इनका आप विसे ध्यान रखें अगर गलती से कोई चीज ऐसी हो जाती है उसके लिए आप वास्तू पूजन जो हता है वास्तू पूजन अवश्य करा लें चाहे आपसे चाहे स सब विचार कर सकते है वास्तू के तहट एक आता है दस दिशी यन्त्र जो हमारी दस दिशाओं को कंट्रोلك़ता है तो हम خاصत होर से एक गलती और ना करें आपने अपने घर में जो भी ऐसा कोई स्थान बनाया हुआ है या आपकी कोई ऐसी अलमिरा है या लॉकर है उसे कदापी खाली ना रखें अब आप कहेंगे साथ हमारे पास कुछ है नहीं तो हम उसे खाली तो रखेंगे नहीं चाहें आप एक लाल कपड़ उसमें बांद करके अपने लोकर गला तीजोरी में रखें बरकत होने लगेगी घर का लोकर तीजोरी गला कदापी खाली ना रखें नहीं है कैश नहीं है गोर्ड नहीं है कोई बात नहीं लेकिन कम से कम ये सुगंदे द्रवे महां जरूर रखें और मैंने एक अंक में ये में खुले तो बहुत शुब रहता है पस्षिम या उत्तर में खुलने वाली जो अलमीरा होती है जहां आप अपना कुछ ऐसा समान रखते हैं कीमती या औरनावेंट से ऐसी कुछी कुछ चीजी रखते हैं तो वो अती शुब माना जाता है दर्शो को इतने पाइंट हैं आप एक में रहते हैं आप दो में भी रहेंगे आप चार में भी रहेंगे बी पॉसिटिव आप जहां भी रहते हैं जितनी छोटी जिगर में भी रहते हैं तो हम कुछ चीजों का ध्यान तो रख सकते हैं हम जाडू का ध्यान रख सकते हैं अलमीरा का ध्यान रख सकते हैं तूटे हुए किसी ऐसे पत्थर काँचा दी का ध्यान रख सकते हैं, तो जितना हम ध्यान रख सकते हैं, किसी भी चीज का हम उसका ध्यान रखने का जरूर प्रयास करें। तो दर्शो को उम्मीद करता हूँ, आज का ये छोटा सा वास्तू से संबंदी से संक किसी न किसी को लावानवित जरूर करेगा। और एक संदेश, यदि आप अपनी जर्म पत्रिगाएं बनवाना चाहते हैं, शुद्ध वद्यक तरीके से, या आप व्यक्ति के तोर पर मिलना चाहते हैं, या कहीं आप दूर दराज रहते हैं, आपका दिल्ली आप आना संबंद नहीं हैं, तो ऐसी स्थिती में आप कॉल प्रसिद्ध हस्त रेखा एवं वास्तु विशेशग्य प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्माजी से, नोट, शिवर में भाग लेने हैं तू एवं व्यक्तिकत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय, सुभा दस वजे से शाम छे बजे तक प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्माजी से, समय समय पर देश की विबन हिस्सों में मिल सकते हैं हमारे विबन ज्यान वर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले, और अधिक जानकारी के लिए फेस्बुक पेश को लाइक करना ना भूलें